प्यारे बच्चों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज निकल कर आई है जिसका संबंध दिल्ली के सरकारी और प्राइवेट स्कूलों के साथ है। और खबर यह है कि पिछले मार्च से चूंकि कोरोना वायरस के कारण दिल्ली के सभी स्कूल बंद हैं, हालांकि ऑनलाइन पढ़ाई चल रही है, लेकिन सरकार के साथ साथ बच्चों के मन में, पेरेंट्स के मन में भी यह सवाल लगातार चल रहा है कि आखिर स्कूल कब खुलेंगे। तो ये बेहद महत्वपूर्ण एक जानकारी निकलकर सामने आई है जो इंडिया टीवी के हवाले से लोगों के सामने आई है। और ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण बयान है जो दिल्ली के शिक्षा मंत्री श्री मनीष सिसोदिया जी ने दिया है। और ये जो सवाल है कि दिल्ली के स्कूल कब खुलेंगे, इसके बारे में इंडियन एक्सप्रेस अखबार से दिल्ली के उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री श्री मनीष सिसोदिया जी ने बात की थी और उन्होंने बहुत ही क्लियर कट इस प्रश्न का जवाब दिया है कि सरकार की ये योजना है कि फरवरी या मार्च के महीने में दिल्ली के लोगों को यदि कोरोना वायरस की वैक्सीन लगनी शुरू हो जाती है तब भी यह संभव नहीं होगा कि दिल्ली में सभी लोगों को वैक्सीन एक साथ लग जाए। ऐसी स्थिति में तुरंत स्कूल खुलने की कोई संभावना नहीं है। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि यह भी संभव है कि सेशन 2021-22 में दिल्ली में नर्सरी क्लास के अंदर बच्चों का एडमिशन न भी हो, हालांकि दिल्ली सरकार इस पर विचार कर रही है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री श्री मनीष सिसोदिया जी ने बहुत ही स्पष्ट शब्दों में बताया कि जुलाई 2021 से पहले स्कूलों के खुलने की संभावना बहुत ही कम है।
ये बहुत बड़ी खबर है बच्चों के लिए, भले ही फरवरी के महीने में टीकाकरण शुरू हो जाए, क्योंकि दिल्ली सरकार की एक बहुत बड़ी सोच ये भी है कि शिक्षकों को और छात्रों को जोखिम में डाले बिना परीक्षा कैसे आयोजित की जाएगी, इस विषय पर भी विचार होना है। यानी कि नर्सरी से लेकर के और 10वीं और 12वीं के तो बोर्ड होते हैं, लेकिन 9वीं और 11वीं तक का जो एनुअल एग्जामिनेशन होता है वो तो स्कूल में ही होता है। तो आखिर कैसे ये परीक्षाएं ली जाएंगी, इस विषय पर भी सरकार विचार कर रही है। और सरकार ये मानती है कि चूंकि कोरोना वायरस की जो स्थिति है, ये जो महामारी चल रही है, इसमें छोटे बच्चों को बिल्कुल अंत में स्कूल भेजा जाए, ऐसी योजना सरकार बना रही है, इसके ऊपर सोच रही है। इसलिए ऐसा भी हो सकता है कि नर्सरी के एडमिशन रद्द कर दिए जाएं और एक साथ इस साल रद्द करके अगले साल स्कूलों में नर्सरी और केजी दोनों में एक साथ बच्चों का दाखिला दिया जाए, इस तरह का प्रस्ताव आने वाला है। साथ ही उप मुख्यमंत्री जी ने यह भी बताया कि चूंकि एनुअल एग्जामिनेशन आयोजित करना एक बहुत बड़ी चुनौती है, तो इस बारे में भी सरकार विचार कर रही है। हालांकि दिल्ली में कोरोना वायरस के मामले कम जरूर हुए हैं, लेकिन यूरोप में, खास करके इंग्लैंड में, जिस तरह से कोरोना नए रूप में लोगों के सामने आ रहा है, उसको देखते हुए सरकार फिलहाल स्कूल खोलने की जल्दबाजी नहीं करना चाहती, क्योंकि सरकार की सोच है कि बच्चे भी सुरक्षित रहें और शिक्षक भी सुरक्षित रहें। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि बच्चे अपनी तैयारी में कोई ढिलाई बरतेंगे। बच्चों को अपनी तैयारी पूरी तरह से रखनी है और मजबूती के साथ अपना पढ़ाई जारी रखना है, ताकि जब भी एग्जाम हो वो अच्छा प्रदर्शन एग्जामिनेशन में कर पाए। All the best.